सिंगो बॉडर पर स्थानिय लोगों का प्रदर्शन उग्र हो चुका है हम तस्वीरे क्योंकि लगातार दिखा रहे हैं अभी जानकारी आपके लिए स्थानिय लोगों ने सिंगो बॉडर पर तोड़ फोड शुरू कर दी है पुलिस लोगों को समझाने की कोशिश कर रही है और जिनको पीछे कर रही थी पुलिस वो वही लोग हैं जो बॉडर खाली कराने की मांग को लेकर सडकों पर उतरे हैं तो मेरा बॉर्डर खाली करो सिफ एक नारा लोगों की जुबान पर लेकिन किसी भी तरह से उगर होना जायस नहीं ठहराया जा सकता तोड़फोड को जायस नहीं ठहराया जाएगा सब्र से काम लेना होगा सबको ये तस्वीरे बहुत मैत्वपूर्ण है आज की सिंगो बॉर्डर पर दोनों आमने सामने एक तरफ तो वो लोग जो प्रदर्शन कर रही है प्रदर्शन कारी और एक तरफ आज वो लोग बड़ी संख्या में पहुँचे है जो इस वक्त ये कहते हैं कि उनका बॉर्डर खाल कराने की मांग को लेकर कठा हुए थे और शायद देखे कैसे पुलिस यहां से लोगों को तितर बितर करने में भी जुद गई है क्योंकि पुलिस फोर्स की संख्या यहां पर बढ़ा दे गई थी जो हालात है जो भीड यहां पर लगी थी दोनों तरफ से उसी को देखते वे पुलिस फोर्स ज्यादा यहां पर है ताकि हालात पर काबू पाया जा सके लेकिन पत्थर बाजी शुरू हो चुकी है जो भीड यहां पर विरोत करने पहुची है इस अंदोलन का इन प्रदर्शन कारियों का और उनकी मांगी है कि उनका बॉर्डर खाली कराया जाए व देखें जो टेंट लगे हैं वहां जहां प्रदर्शन कारी बैठे हैं वहीं पर जाकर ये उग्र हो गए हैं जो इस्थानिये लोग थे वो ये कह रहे हैं कि आप हटो यहां से आपने तस्वीरों में सुना आप देख रहे हैं तस्वीरे और पुलिस अब उन्हें खदेड एज जिस हैं तस्वीरे जिस चाहिएवार कार्वार को ये लोहां गए उन्हें प्लप माल थेख रहें जोहां जोगनाव जोगनान पर भधा सृट से सम करतंब लोगना जोगना जोगना जोगनाव तस्वीरे झाल, झाल, फाल, पियो मारे जो जो एका लाल कज एक लुडिवारा इसा झाल, एक लिव काल झाल मारे अगरा इसा झाल, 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 झाल जो किसान अंदोबन की तरफ से बताया जा रहा हुई लेकिन हीर्ट में जो रोलों तरसे प्सथर चलने सिफ्व हो गएथे तो आसू गेस के गोले छोड़े जा रहे हैं हाला कि जो जानकारी मिली है दोनोर से पत्थर बाजी हुई है उसके बाद हालात पर काबू पाने के लिए लाठी चार्च किया भी आपने देखा जो प्रदर्शन कारी थे और अब ये आसू गेस के गोले फायर हो रहे हैं ताकि इस बीड को इन इस उपद्रफ को रोका जाए यहाँ पर फिलाल हालात बेकाबू होते हुए आप देख रहे हैं और पूरी कोशिश दिल्ले पुलिस की तरफ से हालात पर काबू पाने की नियंतरन करने की अभी आपने देखा कैसे लाठी चार्च किया गया पुलिस की बाजी हुई है और बीच में पुलिस ने बीच बचाफ करने की कोशिश की तो कोई मानने को तयार नहीं था जिसके बाद पुलिस ने लाठी चार्च किया और अभी आपने देखा आसू गैस के गोले भी पुलिस की तरफ से दागे गए हैं यह सीधी तस्वीरे लाइफ तस स्वीरे हैं स्थानिय लोग सिंगो बॉर्डर पर पहुचे थे विरोध करने के लिए कि अब उनका बॉर्डर खाली कर दो बहुत हुआ वो चाहते हैं कि अब यहां से किसान लोट जाएं यह प्रदर्शन कारी लोट जाएं जो आंदोलन के नाम पर इतने दिनों से डटे ब पड़े और यह जो अभी तस्मीर आप देख रहे हैं देखिए यह अंदोरनकारी पिसान है क्योंकि इनके सारे इनके टेंट लगे हुए हैं इनके ट्रैक्टर्स खड़े हुए है कोशिश करते हैं सुरने की समझने की हो क्या रहा है इस वक नहां पर दोनों और से हंगामा हुब हंगामा हो रहा है यह किसान है यह वो एरिया है सिंगु बॉडर का जहां पर टेंट लगाकर और अपने ट्रैक्टर्स खड़े करकर किसान धरने पर हैं यह वो इलाका है और देखें यह लोग अभी क्योंकि पत्थरबाजी हो रही थी पुलिस एकड़म एक्टिव मोड में आ गई रोका गया है असुगैस के गोले दागे गए उसके बाद से दोनों तरफ से नारे बाजी हो रही है यानि एक तरफ प्रदर्शनकारी और एक तरफ स्थानिय लोग जो यह कहते हैं कि उनका इलाका छोड़ो उनका बॉर्डर खाली करो यह तस्वीरे आज की सिंगू बॉर्डर की आप देख रहे हैं बड़े संख्या में पुलिस की तनाती यहां पर है ताकि हलात काबू में रहें लेकिन अभी कुछ देर पहले लाठी चार्ज भी करना पड़ा पुलिस को क्यूंकि आंदोलनकारी एक दूसरे पर पत्थर बड़सा रही थे यह एक तस्वीर अभी सीधी आप देख रहे हैं और एक अपसे थोड़ी देर पहले की तस्वीर है जहांपर जब इकठा हुए थे स्थानिये लोग धीरे धीरे और इनकी संख्या बढ़ती गई हातों में तिरंगा लिए खालिस्तान मुर्दबाद के नारे ये लगा रहे थे और तिरंगे का अपमान नहीं सहेंगे और एक तरफ अभी आप देखिए जो बाद के हालाते हैं उसे कुछ देर पहले लाटी चार्ज करना पड़ा है आसुगेस के गोले छूड़े गए हैं पुलिस की तरफ से लाटी चार्ज करना पड़ा क्योंकि दोनों तरफ से पत्थर बाजी हो रही थे खदेडा है प्रदर्शन कारी उको पीछे की तरफ दोनों और से क्योंकि जो आंदोलन कारी हैं वो भी आगे की तरफ बड़े थे जब इधर भीड उगर हुई जो विरोध में लोगी कठा हुए हैं स्थानिय लोग वो जब आगे बड़े इनके टैंक्टों के पास तो फिर पुलिस को बीच बचाफ करना पड़ा लेकिन उस दौरान लाटी चार्ज भी करना पड़ा थोड़ा और आसुगेस के गोले भी पुरी तलवार लेकर वो पहुंचे तेरे उपर सीधा हमला मतलब लगी तलवार से हमला करते हुए तभी पकड़ना पड़ा इनके हाथ पर जो तलवार लेकर वो जिस स्थानी लोग के तरफ दोड़े तो उस चीज़ को संबालने के चकर में इस वक्त पुलिस के लिए पुलिस को कि अब हमें आगे जाना दिया जाए पुलिस दोनों पक्षों को रोकने कोश्च करती है लेकिन दोनों पक्ष एक बार इस जगह पर आमने सामने आते हैं इस जगह लगातार नारेबाजी होती है दूसरी जगह सामने की तरफ जो किसानों के तंबू है वो इस वक्त यहां पर आगे की तरफ पहुँच चुकी है और किसानों से एक बार फिर बातचीत की ज़रूत हो रही है लेकिन वो कुछ इस किसान इन्में से निकलते हैं जो कि पुलिस वालों के पर हमला हुआ है एक नंगी तलवार के को लेकर किसान पहुँचता है और एक एक जड़ब नज़र आएगी आपको कि जो बेरिकेडिंग है वो पूरी तरह से तहस्नेस कर दी गई है उस बेरिकेडिंग पे अगर आप नज़र लगाएंगे तो भी आपको ऐसा ही कुछ नज़र आएगा जो तंबू था उनका यानि कि जो टेंट्स उनके लगाए गए थे वो देखके आपको नज़र आएगा कि जो टेंशन है उस सिंगू बॉर्डर पर भी बढ़ने लग गई है और किसान जो मातरा भी अब का मारी है वो ट्रेक्टर जो हमें देखने को मिलते थे वो भी अब इस वक्त यहां पर इतने नज़र नहीं आ रहे हैं जो किसानों की मा बात कर रही है लेकिन उसके बीच में जो हमला हुआ वो पुलिस पर हुआ जो पत्थर बाजी हुई वो पुलिस पर हुई क्योंकि जब स्थानिये लोग यहां पर पहुंचे उन्हें कहा गया कि अब इद बॉर्डर को खाली करने का समय है तो किसानों ने गुसे में जो बह अब छो करे पायेगा हुई तो आब कर देख रहे हैं यह सिंगू बॉर्ड़र पर इस फक्त खालाद कितने तनामतून हो चुके हैं तो प्रेक्राइनये लोगवा परतरशन का यह प्रदश्टान यहलोग बाता की जैके आरे लगाए ऑसफ़क्त वहां से वरुनिय लगातार हमाई साथ जुड़े हुए हैं और हम तक के तस्वीरें भी पहुंचा रहे हैं वरुन ये हालात इतने वहाँ पर बेकावू कैसे हो गए कि पुलिस को लाठी चार्ज भी वहाँ पर करना पड़ा और आसू गैस के गोले तक छोड़ने पड़े वरुन तक हमारी आवाज नहीं पहुंच पारी है लेकिन हम कोशिश करते हैं मारे दूसरे संवादाता भी वहाँ पर मौजूद है मनीश हमारे साथ है मनीश हालात काफी तनापूर्ण इस वक्त सिंगू बॉर्डर पर जो प्रदर्शन कारी हैं और स्थाने लोग आमने सामने और हालात इस कदर बिगड़ गए कि वहाँ पर पुलिस को लाठी चार्ज भी करना पड़ा आसू गैस के गोले भी छोड़ने प पास वो बिरोत कर रहे हैं जो यहां सिंगू बॉर्टर पर किसान प्रोटेस कर रहे हैं उनको खाली करने को लेकर के यहां पर थोड़े देर पहले हंगामा किया जा रहा था जिसके बात से जो भीड़ यहां बढ़ती जा रही थी उसको तितर बितर करने के लिए पुलिस की पूर्स यहां पर डेपलाई की गई है ऐसे बैरिकेट्स लगाए गए हैं ताकि अगर कोई भीड आन्यंतरित होती है तो उसको रोका जा सके और पहले से इस बात की आशंका जताई जा रहे थी क्योंकि जो हर्याना के तमाम जो इलाके हैं या फिर दिली से सटे या बॉर्डर के लाके हैं लाल की लिए के ऊपर जिस तरीकर आटाइक हुआ 26 जन्वरी के दिन जिस तरीकर भीड ने पुलिस पर आटाइक किया उसके बात से लोगों में गुसा है खासा क्योंकि तिरंगे का अपमान किया गया कई 300 जादा पुलिस वाले इस वक्त घायल हुए उस दौरा और कई को अस्पिताल में भरती होना पड़ा तो यहां पर तनावपूल है शांत होती है लेकि थोड़े देर मद अचानक फिर भीड़ा जाती है और पुलिस को यहां पर यूज करना पड़ता है यहां इंटरनेट सस्पेंट किया गया है थोड़े देर के लिए और इस वज है प्रदर्शन कारियों और स्थानिय लोगों के बीच तो पहले से यह दो महिने से किसान आंदोलन वहां पर जो स्थानिय लोग हैं हमने कल भी आपको दिखाया था कि उनने अब बेहत गुस्सा है इस बात को लेकर कि इस आंदोलन का जो मकसद है जो नियत है वो कुछ और ह है जो हिंसा देखी है लोगों ने गंतंत्री दिवस के दिन जस दिन किरंगे का अपमान किया गया उसके बाद ये जो पब्लिक मूड है जो जल समर्थन अभीता के सांदोलन को मिल रहा था वो पूरी तरह से अब बदल चुका है और यही हम देख रहे हैं कि ये टक्राफ की स्थिद्धी बनी हुई है स्थानय लोग वहां पर नारे बाजी कर रहे हैं लाठी टंडे आप देखिए इनके हाथों में पत्थर भी फैंके जा रहे हैं तो पत्थर बाजी भी हो रही है लाठी डंडों का साहरा भी अब लिया जा रहा है कि जो प्रदशन कारिया वाहा अ मनीश पत्थर भी दिखाई दे रहे हैं लाठी डंडे भी दिखाई दे रहे हैं काफी मशक्कत करनी पड़ रही है वहाँ पर पुलिस को सितिको नियंत्रन में करने के लिए यहां बिल्कुल देखे करीब 300 से 400 की संख्या में यहां भीड़े कट्टी हो गई है जो लोकल्स हैं और कुछ दूसरे ग्रूप्स के हैं वो इस बात का विरोध कर रहे हैं कि जो किसान यहां पर इकट्टे हुए हैं वो यहां पर आंदोलन खतम करें अपने घर पे जाएं और चुकि यह जो भीड़ आई हुई है और यहां सिंगो बाटर पर जो किसान बैठे हुए हैं उनके बीच में कहीं जगडा ना हो जाए किसी तरीके इससे वायलेस ना हो जाए उसी को दूर करने के लिए पुलिस कोशिस कर रही है और जो भीड़ है उनको हटाया जा रहा है लेकिन जैसे ही भीड़ वापस आती है पुलिस को हटाने के लिए आंसु गैस के गोले छोड़ने पड़ते हैं उन पर हलका लाठी चार्ज किया जा रहा है ताकि भीड़ यहा तो हमला किया उसको लेकर के पूरे देश में नराजी है लगातार हम इस बात को दिखा रहे हैं और यहां पर भी हम आपको जिसे बहुत जादा उगर हो गई है और दूसरे इसके वरुन भसी में हमारे साथ हैं वरुन भसी ने पत्थर बाजी किसके और से पहले शुरू हुई लाटी डंडे भी चलने शुरू हो गए आप तो हाँ पत्थर बाजी का पूरा सिलसिला शुरू हो जाता है तो जो स्थानी लोग थी उनका भी गुस्सा बढ़ता है वो आगे की तरफ बढ़ते हैं और जहां पर यह जो शुरू के टेंट्स अगर मैं आपको दिखा पाऊ तो यहां पर वो लोग पहुंचते हैं तो शुरू के जो टेंट्स में जहां पर पूरा सिंगू बाडर शुरू होता है जहां पर यह उनका कैम्प वहां पहुंचते हैं और लगातार जो आपस की एक लड़ाई शुरू होती है आपस में उनके धका मुक्की होती है और उसके बाद यह तस्वीरे आप देखिए जो उनके वाशि पुलिसदा हमला करा गया एक नगी तलवार से उन्हों ने भी पत्थर बाजी की और पिजब पत्थर बाज़ी का एक सुन्चलह शुरू हुआ तो उसके बहुत से लोग जो दोनों पक्ष की अगर मैं बात करूँ तो दोनों तरफ से गायल ओग है लेकिन यह रोश यह जो nerves शुरुआत हुई यह वहाँ से हुई कि स्थाड़ी लोगों का यह कहना था कि इस बॉर्डर को खाली कर दिया जाए क्योंकि हमें नहीं लगता है कि यह किसी भी रूप से शुरक्षित हैं हम नहीं चाहते हैं कि हमारे परिवार हमारे घर आसपास जो रहते हैं तो इतना दहशत में जीए कि जो जो लाल किले में गुश सकता है वो हमारे घर में भी गुश सकता है और लगाता है वो भी आगया की तरफ आती है किसानों से एक बार फिर आप बातचीत की बात सुरू हो रही है एक बार वापस से नई बेरिकेटिंग की कोशिश की जाए क्योंकि जो पुराने बेरिकेट्स थे अगर मैं वो आपको दिखाने कोशिश करूँ तो वो पूरे हट चुके हैं किसान भी उगर नजर आये थे स्थानिय लोग भी रोश में थे और उसके बाद से जो एक दूसरे पर पत्तर बाजी का हमला हुआ उसमें पुलिस वाले भी घायल हुए है उसमें स्थानिय लोगों को भी चोटे आई हैं उसके अलावा जो एक किसान है वो नंगी तलवार लेकर जब दोड़ा था तो उस पर भी पुलिस ने करवाई कि यह उनको शहद पकड़ कर लेगे गए हैं कि इस बात की और पुष्टी करेंगी वो किसान कौन सा था और वो क्या करने के लिए इस थानिय लोगों की तरफ जो नंगी तलवार लेकर भागा था लेकिन इस वक्त पुलिस मैं आपको तस्वीर दिखाने कोशिश करू तो किसानों से बात्चीत कर रही है कि वो जो कि मंच पर लगातार जो भाशन है वो चल रहे हैं और कुछ लोग जो है लगातार इस बात की चिंता कर रहे हैं कि हम क्या काम कर रहे हैं लगातार हम से जुड़े रहते हैं ये कैमरा लेकर हमारी तरफ लगातार आप रिकॉर्डिंग कर रहे हैं आप मेरे साथ तो आप हो रहा है और आप देख रहे हैं किस तरह से टक्राफ की सिती बनी हुई है प्रदर्शन कारी और स्थानिय लोगों के बीच और यहां तक की वरुन वहां से यह भी बता रहे हैं कि यह हालात इस कदर वहां पर बिगड़ गए कि एक जो वहां पर किसान है वो तलवार लेकर भागे इन स्थानिय लोगों की तरफ और उसके बाद वहां पर हालात और जादा बिगड़ गए और यह कौन शक्स है इस बात की अलनकि पुष्टी होने अभी बाकी है और उनको भी पुलिस ने फिर नियंतरण में किया समझाने की कोशिश हो रही है इस थानिय लोगों की वो इस तरह से आगे न बढ़ें क्योंकि लाठी डंडें के हादूं में है पत्थर बाजी लगातार की जा रही है अब ऐसे में लोग घायल हो सकते हैं तो अब सुरक्षा बलों की कोशिश यह है कि कैसे अब स्थिती को वहाँ पर नियंतरण में किया जाए और हालात वहाँ पर बिल्कुल पहले जैसे हो जाए वरुन बसीन आब बता रहे थे कि तलवार लेकर भी एक किसान भागा था आगे की ओर और आब वहाँ पर लाठी डंडे जस तरह से चलाए जा रहे हैं किस तरह से पुलिस अब इन लोगों को समझाने की कोशिश कर रही है लगनी राय यह सुनने के लिए तैयार है जी बिल्कुल लगातार पुलिस की दरब से जी बिल्कुल जो बैरिकेड्स लगे हुए थे वो उख़ड के उख़ड दी गए थे दोनों तपक्षों की तरह दक्ता मुक्की हुई थी उसके बाद से आप पुलिस लगा रही है कि जो एक लाइन बनाई गई थी वो थोड़े कनेक्शन में प्रॉब्लम आरी है वरून लेकिन आप बता रहे हैं जो बैरिकेड्स हमने कल भी दिखाया था कि किस तरह से वहां बैरिकेड्स लगा दी गए एक सीमा तैय कर दी गई थी कोई मुश्ममेंट वहां पर अब नहीं हो सकती है हाला कि जो मंच है जहां पर भाश्ण होते रहे हैं कि दो महिले ममन देखा है जब कभी सरकार से बाचित करने के लिए जाना होता था तो यही मंच का इस्तिमाल होता था यहीं पर यह बैटकों का दौर होता था जिसमें मांग उठा रही हैं और ऐसे में उनकी मांगे उन्हें जाइज भी लग रही थी एक जन समर्थन था इसांगनों के लिए एक साहन भूती थी इनके लिए लेकिन आप जो गंतंत्र दिवस के दिन जो देखा लोगों ने उसके बाद अब इस आंदोलन की दिश्चा किया है आखी डंडे भी वहाँ पर चलने शुरू हो गए वरुन अगर मेरी आवाज आप तक पहुंच पारी है अब जरा बताएए कैसे वहाँ पर जो पुलिस बल है इन लोगों को समझाने की कोशुश कर रहा है जी बिल्कुल अगर मैं आपको तस्वीरों के ज़िए अगर मेरी आवाज आप तक पहुंच पारी है तो अब किस तरह से इन प्रदर्शन कारियों को और किसानों को समझाने की कोशुश वहाँ पर हो रही है देखे यही काम माज़ा पुलिस कर रही है पुलिस नहीं चाहते कि जो लोकल्स हैं या जो किसान यहां पैठे हो सिंगू बाउजर पे उनके बीच कोई टकरा हो और इसलिए बार बार पुलिस समझाने की कोशिश कर रही है जो यहां पर इस्थानी लोग है वो नराज इस बात से उनका कहना है कि इनको दिक्क्तिय हो रही है पहले भी हम दे सिंगु गॉहंँ के अंधर गाहते और आपती थी तो गॉहंँ भी इस बात को लेकर दिक्कत थी की चुकी रास्ता बंद हो जाने से उनके सामें कई तरीकी के दिक्कते हो गई है और चुकि जब सरकार यहां पर किसानों से बात्चिंद कर रही है कानून को डेर साल तक के लिए सस्पेंट करने को तैयार है उसके बावजूद जब सुप्रेम को जब इंटर्वीन कर चुकी है तो फिर किसान क्यों नहीं मानना है लेकिन उसके बाद यह स्थित्य और ज़्यादा खराब हो गई जब जिस तरीके से तिरंगे का अपमान के आ गया लाल के लिए में जो कुछ हुआ तो यहां चाहिए हम लोकल्स की बात करें हैं पूरे देश में इस बात को लेकर के खासा नराज है और यही वज़ा है कि लगातार किसानों को समझाने की कोशिश की जा रही है कि जो यहां भीड इस वक्ते हां पाई हुई है उससे ना टकरा हैं किसी तरीके ज़र पत्थर ब बैठे हुए हैं और इसके साथ ही लोकल्स हैं तो यह टकराव रुकने की कोशिश हो रही है अभी हाला कि काफी देर से आदे गंटे से आंसु गैस नहीं छोड़े गया हैं काफी आवाज अब आ नहीं रही है लेकिन पुलिस की तादाद लगातार बढ़ रही हम जिस तरी क प्यार से आपस में निकालें लेकिन जहेत तोर पर नराजगी यहां पर है बीच-बेज़ में रुक के पत्थर भी चल रहे हैं यहां कई जो इंटरनेट को सस्पेंट कर दिया गया है और इसलिए जो ताकि जो आपस मेसेजिंग नहों सके क्योंकि वाट्सप जो है वो यू कि और लोग वहां पर आजाएं और कोशिश तो यही है सुर्प्षा बलूं की किसे कर्चोड कर लिया जाए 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 बावजूदिस के इनकी हौस लेकि अदाद देनी पड़ेगी कि इस अधर क्या वादा सीधा हमला आप पर टेटे रहें लिए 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 आप देगे कि इस वक्ति अधर कि इस वक्तितिन कि इस के लोग उने आपके होते हैं और पुरिये तलवार से कर आप इस पचीश कि ट्रीव कोरी तो सटराम बनू था पत्ट पर सथेट नाम पन्नू भी था हाँ घए और शब्रीकर ने रिखा औरो बिल्कुल बड़ी ख़ार है वारो व पंदेर का नाम लिया देखे इनी के खिलाफ मामला भी दर्ज हुआ हुआ है और ये वहां पर लोगों को उकसाने की कोशिश कर रहे हैं और ये नाम आपने देखा ये जो कुलिस करनी है किस तरह से खायल हो गए इनके हाथ में चोट लगी है और इनका कहना है कि तलवार से इन जी बिल्कुल देखिए जैसे ही जैसे ही स्थानिय लोग यहां पर पहुचे थे तो जो रोश था वो किसान भी उसको नहीं सबाल पाए वो भी गुस्से में कई भरे बैटे वे थे तो उनकी तरफ से भी कुछ लोग आते है और एक किसान उसमें से नगी तलवार लेकर पु लोग है उन पर भी जो चोटे हैं उनकों आई है वह जड़ती का पुलिस वर्लों पर फिर एक जवान पर हमला हुआ है इन्हों नों यहां तंकवादियों ने एक और जवान को गायल कर दिया अज हमारे पीछे जवान हमारे बिल्कुल लगातार यहां पर जो स्थानिय स्थानिय लोग थे उनकी तरफ से भी कही ना कई पत्थर चलाए गए इसमें कोई संदय नहीं है लेकिन जब किसान जब तलवार लेकर यहां पर पहुँचा तो दिल्ली पुलिस उस वक्त वहां पर सबसे आगे खड़ी थी और जो अधिकारी वहां पर इंस्थानिय लोगों को बचाने के लिए खड़े थे उनमें से कुछ गायल हुए है कुछ पुलिस वालों को हाथ पैर में चोट आई और एक पूरे पूर पुलिस वाले के पूरे हाथ पर इस वक्त एक बड़ा कट लग गया है अलवार से उन पर हमला हुए है उनका हाथ पड़ चुका है उनको कहना था कि बड़े नेता उस वक्त मन चुपर यानि कि सिर्फ 30 मीटर की दूरी पर वहां से मौजूद थे तब भी इस तरह की चीज़ हो सकती है तो आप समझिए कि जो प्रदशनकारी है अब वो क्या वाक पर यह समझ आ गया जैसे ही पहले टेंट में से जो सरदार रिकल के आता है वो एक तलवार लेकर आता है और हमला करता है हला कि इस वाक्त की पुष्टी अभी नहीं हुई है कि कौन था वो किस किसान की मोर्चे की तरफ से था लेकिन साफ तोर पर जो पुलिस वाले हैं उन् एक बार इस बॉर्डर पर भी रिपीट हुई है हलाकि जो सीयर पीफ के जवान थे आरेफ के जवान थे वो भी मौझूद थे लेकिन दिल्ली पुलिस वा समझाने के लिए पहुँची हुई थी जो स्थानी लोग थे बीच में लगतार बाची चल रही थी लेकिन उसके बी से बड़ा रौदर रूप ले चुका था अभी भी मैं अगर आपको ताजा ख़बर बताओ तो आगे की तरफ सारी फोर्स इसको कर दिया गया है और इस पुलिस लगातार बाचीत कर रही है पुलिस के ऑफिशल सब किसानों के बीच में एक बार फिर गए है बात करने कि जो अब नहीं संबाल सकते हैं क्योंकि जिस तरह की तस्वीर देखने को मिल रही है जिस तरह का हमला दिल्ली पुलिस के एक और सिपाई पर इस वक्त हुआ है उसको देखते हैं दिल्ली पुलिस के कुछ अधिकारी अभी पहुँचे हैं और अब लगातार किसानों से उनकी बा काबू हो गए य்सौंपूराई पूरी तरह से बेखाबू हो गई हाला की यह पत्थरबाजी जो जानकारी मिल रही है वरूल जैसा की वहां से बता रहे हैं कि दोनों ओर से हुई लेकिन जो वहां के स्थानी लोगों केरे के हमारा गाव है यह हम यह तो इनका पहले पीहर और ये परिशानी अब किस तरह से जबरदस्ट गुस्से में रोश में तबदील हो गई है ये तस्वीरें इस बात की गवाही दे रही है ये देखे ये वहाँ पर सुरक्षा बलों के लिए बहुत बड़ी चिनौती क्योंकि ऐसे में गायल हो सकते हैं जिस तरह से वहाँ लाठी डंडे चलने शुरू हो गई है पत्थर बाजी शुरू हो गई है आसू ग्यास के गोले हाना की पुलिस वालों ने छोड़े हैं स्थि क्योंकि तलबार से उन पर हमला करने की कोशिश की गई और बचा में उनके हाथ में एक बड़ा कट आया है जहां से फोन बहना शुरू हो गया था और उनका कहना था कि वहाँ पर जो किसान नेता मौजूद थे वो भड़काने की कोशिश कर रहे थे तर्ण फ्टे दिस्वेस हैं आवलेडन बडूल के अफ तोर बाटि नदेट दो नाम